बहू भी बेटी होती। राधा की शादी मोहन के साथ हुई। राधा को पसंद उसकी सास ने किया था। उसकी जुबान ज़रूर तेज थी, पर अंदर से हमदर्द दिल की थी, पर जाहिर कभी नहीं करती थी। राधा बहुत सीधी साधी लड़की थी, वो कभी किसी से जुबान नहीं चलाती। उसे अपनों से बड़ों की इज्जत करना आता था। राधा की सास उसे आवाज़ दे रही थी, कहाँ मर गई, तुझे सुनाई नहीं दे रहा है? राधा बोली, माँ जी जिंदा हूँ, आती हूँ। वो सास के लिए चाय पकौड़ा लेकर आई। सास चाय लेते हुए पकौड़े को देखते हुए कहा, तू मुझे मारना चाहती है ये तेल वाली पकौड़ी खिलाकर। राधा ने कहा, ठीक है माँ जी, आज खा लिए, फिर नहीं बनाऊंगी और ये वापस ले जाती हूँ। जब वो आपको नहीं खाना। राधा की सास ने कहा, रख यहीं, अब क्या खा लेती हूँ, बर्बाद थोड़ी ना करना है। एक ही ली, कहा, कैसी बनाई है, जरा भी स्वाद नहीं है, नमक तूने भर दिया है। राधा चली जाती है, दूर से देखती है माँ को, पकौड़ी के ऊपर टूट पड़ती हैं और बड़े मज़े से खा रही थीं और राधा हंसने लगी। दोपहर के वक्त राधा खाना लेकर आई अपनी सास के लिए, लौकी की सब्जी और रोटी। सास ने खाने को देखा और चिल्लाती है, क्या बीमारों वाला खाना लाई है, मैं नहीं खा रही, ले जा। राधा ने कहा, डॉक्टर ने आपको मना किया है, दिन में सादा खाने को कहा है। सास मुंह बनाते हुए खाने लगती है, तू मेरी माँ बन जा। बहू मुस्कुराती है और चली जाती। घर पर छोटी सी पूजा थी। सास चिल्लाती है, बहू ये बहू वो, दौड़ दौड़ कर सारा काम करती है। आरती का समय हुआ। जब राधा काम करके आरती के समय खड़ी हुई तो आरती करते समय राधा के हाथ से थाली छूट गई। सब ताने देने लगे। सास कुछ नहीं बोली, सिर्फ देखती रही। खाने के समय सब कमियां निकालने लगते हैं। सब कहते हैं, कैसे खाना बनाया है, अच्छा नहीं है। सबको मौका मिल जाता है। सब कहने लगते हैं, कैसी बहू लाई है, इसको छोड़कर दूसरी लिया, कोई काम की नहीं। उसके पति को गुस्सा आ जाता है और राधा को एक थप्पड़ मारता है। तूने मेरी बेइज्जती करा दी, तू जाहिल है, तुझको कुछ नहीं आता। और फिर राधा रोते हुए कमरे में चली जाती है। सास उठी, बेटे को एक थप्पड़ मारा, तूने कैसे मारा मेरी बहू को?
तूने हाथ कैसे लगाया? अगर आज के बाद मेरी राधा पर हाथ लगाया तो तेरा हाथ तोड़ दूंगी। और सबके तरफ देखकर बोलने लगी, बहू मेरी बहुत अच्छी है, उंगली उठाने की ज़रूरत नहीं है। सुबह से खाली पेट सारा काम किए जा रही, किसी ने नहीं देखा। एक बार जो कहती हूँ दौड़ी हुई आती है। उसने सुबह से कुछ ना खाया ना पिया। तुम सबका ख्याल रखती है। तुम लोगों की कहाँ की बहू सही है। अपनी अपनी बहू को देखो जो हर समय तुम्हें नीचा दिखाती, हर समय सुनाती, मेरी बहू मेरी बेटी। और आज के बाद बोलने से पहले सोच लेना। खाने की प्लेट ली, राधा की कमरे की तरफ गई। राधा रो रही थी। खाना ले जाकर खाना खिलाने लगी। राधा कहती है, माँ जी आप क्यों लाई, मैं खा लेती। सास बोली, तू मेरे लिए ला सकती है, एक पैर से दौड़ सकती है, तो मैं तेरे लिए खाना नहीं ला सकती। तुझे डांटूंगी भी, प्यार भी करूंगी, बेटी है तू मेरी। राधा गले से लग जाती है सास के। सास भी खुशी से गले लगा लेती है। आपको ये स्टोरी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट्स करें।